नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने इस YouTube channel पर। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं bstc second list के बारे में, जिसका इंतजार काफ़ी दिनों से काफ़ी विद्यार्थी कर रहे हैं, क्योंकि यहाँ पर फर्स्ट लिस्ट अलॉट हो चुकी है, लेकिन सेकंड लिस्ट और अपवर्ड मूवमेंट भी यहाँ पर अभी तक जारी नहीं हुआ है। बहुत से विद्यार्थी इसका इंतजार कर रहे हैं, उनके मन में बस यही सवाल है कि हम इसका इंतजार कर रहे हैं लेकिन हमें कॉलेज अलॉट होगा या फिर नहीं होगा। दोस्तों, आज की इस वीडियो में आपको वही बताने वाले हैं। इसका पता हमें तभी चलेगा कि फर्स्ट लिस्ट की कट ऑफ कितनी रही थी। आप उससे अनुमान लगा सकते हैं कि फर्स्ट लिस्ट की कट ऑफ अगर इतनी रही है तो सेकेंड लिस्ट के अंदर इतने नंबर वालों को कॉलेज अलॉट होने वाला है। अगर आपके उतने नंबर नहीं है तो जल्द ही यहाँ पर मार्च के अंदर bstc 2023 के फॉर्म शुरू होने वाले हैं। आप उसकी तैयारी अभी से जारी कर दीजिए ताकि 2023 के अंदर आपका bstc का सपना है जो पूरा हो सके। चलिए दोस्तों, अब बात करते हैं कि यहाँ पर सेकंड लिस्ट की कट ऑफ है जो कितनी रही थी। दोस्तों, यहाँ पर सबसे पहले मैं कट ऑफ की ही बात कर लेता हूँ, सॉरी फर्स्ट लिस्ट की कट ऑफ कितनी रही थी। दोस्तों, यहाँ पर जनरल कैटेगरी की बात करें तो जनरल कैटेगरी की यहाँ पर कट ऑफ है जो देखने को मिली थी फर्स्ट लिस्ट की 410। अगर देखिए, मैं आपको बताने भी वाला हूं कि अगर आपकी सेकंड लिस्ट के अंदर इतने नंबर है, मतलब अभी बताऊंगा आपको, उतने नंबर अगर आपके हैं तो आपको इंतजार करना यहाँ पर बिल्कुल सही है। दोस्तों, जनरल की यहाँ पर 410 के करीब रही थी। अगर बात करें ओबीसी की तो ओबीसी की कट ऑफ है जो यहाँ पर 400 के करीब रही थी। एससी की बात करें तो एससी की कट ऑफ है जो यहाँ पर 380 के करीब रही थी। अगर बात करें एसटी की तो यहाँ पर 370 के करीब रही थी। अगर ईडब्ल्यूएस की बात करें तो ईडब्ल्यूएस की कट ऑफ है, है जो यहाँ पर 380 से पिचासी के करीब यहाँ पर कट ऑफ देखने को मिली थी। और दोस्तों, अब बात करते हैं कि सेकंड लिस्ट के अंदर कितने नंबर वालों को यहाँ पर कॉलेज मिल सकता है। दोस्तों, बात करें अगर जनरल की, जनरल के अंदर अगर आपके 400 नंबर के करीब है तो आपको यहाँ पर कॉलेज मिल सकती है। दोस्तों, बात करें ओबीसी की तो ओबीसी के अंदर हो सकता है 380 से 390 के करीब अगर आपके नंबर है तो कॉलेज आपको मिल सकता है। ये तो है फर्स्ट लिस्ट की, और ये बात करें हम सेकेंड लिस्ट की। और बात करें दोस्तों एससी की तो एससी के अंदर आपके 360 से 365 के करीब अगर आपके नंबर है तो आपको यहाँ पर कॉलेज मिल सकती है। बात करें अगर दोस्तों यहाँ पर एसटी कैटेगरी की तो एसटी के अंदर है जो यहाँ पर आपके 350 के करीब अगर आपके नंबर है तो आपको यहाँ पर अभी कॉलेज अलॉट होने वाला है। बात करें ईडब्ल्यूएस की तो ईडब्ल्यूएस के अंदर आपके अगर 370 के करीब नंबर है तो आपको यहाँ पर कॉलेज मिलने वाला है। और दोस्तों इसके अलावा भी एक बहुत बड़ा रीजन है जो यहाँ पर काम करता है। अच्छे खासे नंबर होने के बावजूद भी काफ़ी सारे विद्यार्थी मैंने देखे हैं कि कॉलेज उनको अलॉट नहीं होता है। कारण क्या होता है कि अगर आपके अच्छे नंबर है तो आप सोचते हैं कि मैं अपने ज़िले के आसपास के कॉलेज ही सेलेक्ट करता हूं ताकि मुझे दूर न जाना पड़े। इस गलती के कारण ही आपको कॉलेज अलॉट नहीं होता है। मान लीजिए अगर आपने 15 कॉलेज सेलेक्ट किए और उस 15 में 15 विद्यार्थी ऐसे हैं या फिर जिस कॉलेज के अंदर जितनी सीटें हैं उनके मतलब लगभग 50 या 100 सीटें होती है।
अगर उनके नंबर आपसे अच्छे हैं तो आपको वहाँ पर कॉलेज अलॉट नहीं होने वाला है। आपको पता है सिर्फ सीट यहाँ पर कितनी है, पच्चीस हज़ार ही तो सीटें हैं। अगर उनके नंबर आपसे अच्छे हैं तो आपकी कॉलेज कम चॉइस होने के कारण आप दो इस जो आपने एग्ज़ाम दिया है उसके अंदर अलॉट कॉलेज अलॉट होगा ही नहीं, आप वंचित ही रह जाएँगे। और किसी विद्यार्थी के अगर मान लीजिए 350 नंबर है, लेकिन उसने यहाँ पर 250 के करीब या फिर जितनी भी कॉलेज है उनको सबको सेलेक्ट कर रखा है, ऑल राजस्थान कर रखा है, तो उसको कम नंबर होने के बाद भी कॉलेज अलॉट हो जाता है, ये देखा गया है अक्सर। तो ये गलती आपको कभी भी नहीं करनी है। अभी जो मान लीजिए आपके कम नंबर है, 2023 के अंदर जो एग्ज़ाम अभी फॉर्म शुरू होने वाले हैं, आप काउंसलिंग भी करवाएंगे तो आपको ये गलती बिल्कुल भी नहीं करनी है। दोस्तों बात कर लेते हैं कितनी सीटें खाली है। मैंने अभी आपको बताया यहाँ पर कुल सीटें कितनी है, कुल सीटें पच्चीस हज़ार है। फर्स्ट लिस्ट के अंदर है जो यहाँ पर लगभग यहाँ पर इक्कीस हज़ार ने यहाँ पर अपनी कॉलेज को ज्वाइन कर लिया है। देखिए आपको बता दें कि फर्स्ट लिस्ट के अंदर पूरी पच्चीस हज़ार के ऊपर ही फर्स्ट लिस्ट निकाली जाती है, लेकिन काफ़ी सारे विद्यार्थी ऐसे होते हैं जो किसी कारणवश से कॉलेज में अपना रिपोर्टिंग नहीं करवा पाते हैं, या तो उन्होंने फीस नहीं भरी होती है, या फिर रिपोर्टिंग नहीं करवा पाते हैं, या फिर उनके डॉक्यूमेंट में कोई कमी होती है, इस कारण से ये सीटें खाली रह जाती है। इसी के ऊपर सेकंड लिस्ट, थर्ड लिस्ट निकाली जाती है और उसके अंदर आपको नंबर मिलता है। तो यहाँ पर ज़्यादा सीटें खाली नहीं रहती है, क्योंकि ये कोई गलती के कारण कोई विद्यार्थी वहाँ पर नहीं पहुँचता है, इसी कारण से ये सीटें खाली रहती है। तो ऐसा तो होता नहीं है कि सारे विद्यार्थी ही ऐसा करें। तो दोस्तों यहाँ पर आपको बता दिया गया है कितनी सीटें यहाँ पर खाली है। यहाँ पर सीटें आपकी अनुमानित चार हज़ार के करीब है जो सीटें अभी खाली देखने को मिली है, चार हज़ार सीटें मैंने बता दी है। तो दोस्तों इस वीडियो में अगर कोई भी अगर आपको मन में सवाल है, आप पूछना चाहते हैं bstc से जुड़ा, तो आप इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, उसकी पूरी पूरी आपको जानकारी देने की कोशिश की जाएगी। और bstc से जुड़ी पल पल की अपडेट के लिए आप हमारे इस यूट्यूब चैनल से भी जुड़ सकते हैं। धन्यवाद दोस्तों।